कि सब्धिवाईयों को राम राम जे हीन जे गवमाता में राजस्तान डेरी फार्म से यह एक सेकंड लक्टेशन मुंद्डड़ा सींग की गवमाता मैं आपको दिखा रहा हूँ बहुती शांदार प्योटी आप देख सकते हैं गवमाता की बहुती शांदार कान आप देख सक सकते हो ठीक है थनों में जो गेप है वो मैं आपको दिखाता हूं मेरी दायन दखनता हूं कि यह कि सेकेंड लक्टेशन है नीचे फीमेल कालफ है बहुती शांदार भाव नगर का कबराफ फीमेल कालफ है आप सकते हो 15-16 लीटर मिल्क कैपिसिटी की रहने वाली है तीक है यह देखिये प्योटी देखिए गवमाता की बहुत शांदार ठीक है आज चार दिन की वियायी भी हो चुकी है और अभी 12-13 लिटर दूद तयार है मैं इसका फीमेल काल्प भी आपको दिखाऊंगा और इसी वीडियो के मात्यम से मैं एक और गवमाता दिखाऊंगा जो कि 14-15 लिटर दूद किये वह भी सेकेंड लक्टेशन में ठीक है मैं पहले आपको इसका फीमेल काल् चांदार आपको यहां से लग रहा होगा कि दो इथन की गाई है ठीक है पीछे वाले के बराबर में पीछे वाला थन है और आगे वाले के बराबर में आगे वाला थन है बहुती शांदार प्योर्टी वाली मूह मूंदड़ा सीइंग में गवमाता है अपने सेकेंड कि इसका फीमेल काल्फ मैं आपको दिखाता हूं कि इसका फीमेल काल्फ मैं आपको दिखा देता हूं बहुत शांदर फीमेल काल्फ कान आप देख सकते हो गवमाता का फुल प्योर्टी वाली मूंदरा सींग में गवमाता है सेकंड लक्टेशन में ना भी आप देख सकते हो थनों में जो गेप है वो आप देख सकते हो बहुत ही शांदार अब मैं इसी मीडियो के माध्यां से आपको दूसरी गवमाता दिखाऊंगा यह शेकंड गवमाता थीक है यह सेकंड गवमाता है इसके अभी 12 लीटर दूढ तइयार है तेरा से 14 लीटर 15 लीटर तक भी रह सकती है गवमाता पैउटी आप देख सकते हो बिलकुल छोटा सर बिलकुल छोटी आथ बिलकुल चोटा मूँ और एक नॉर्मल सींग है यह बड़ा सींग नहीं है बिलकुल ना तो छोटा है ना बड़ा है नॉर्मल सींग है अपने सेकेंड लेक्टेशन में और इसके नीचे भी फीमेल काल्फ है जो मैं आपको दिखाऊंगा और इसका एडर मैं आपको दिखा जैता प्रूमा के यह देखिए यह एडर आप देख सकते हो गवमाता का बहुत ही शांदार ठीक है ठान आप देख सकते हो मुठिया ठन बहुत ही शांदार यह भी गवमाता आपने सेकंड टाइम पर है और यह 12 से 13 दिन की जनीवी हो चुकी है और अभी 12 लिटर धूद तयार है 12 लिटर मिल्क तयार है दोनों जोड़ा मैंने आपको दिखा दिया है यह वह फश्ट वाली थी यह सेकंड वाली है और दोनों के नीचे फीमेल काल्प है ठीक है भाईयों चलते हैं राम राम